हेलो किसान भाइयों, स्वागत है आज की वीडियो में। किसान भाइयों, आज की वीडियो में बात करना चाहेंगे कि हमारे किसान भाई क्या ऐसे बदलाव ला सकें जिससे कि उनको गन्ने का एक अधिक और अच्छा उत्पादन प्राप्त हो सके। क्योंकि जो हमारे किसान भाई हैं कि नॉर्मल जो खेती करते हैं उनसे उन्हें ढाई सौ या तीन सौ कुंटल ही गन्ने का उत्पादन प्राप्त होता पाता है, जिससे कि हमारे जो किसान भाइयों को काफ़ी अधिक मात्रा में नुकसान पहुँचता है। क्योंकि आजकल के ज़माने में आप लोग देखा होगा कि जो खेती को लेकर काफ़ी मात्रा में अधिक लागत हो चुकी है, फर्टिलाइज़र काफ़ी महंगे हैं और उसके साथ साथ लेबर की कॉस्ट भी काफ़ी महंगी है, जिससे कि जो अगर हमारा उत्पादन ढाई सौ या तीन सौ कुंटल ही निकलता है एकड़ का, तो हमारे किसान भाइयों को अधिक मात्रा में लाभ नहीं पहुंच पाता है। तो क्या हमारे किसान भाई ऐसे क्या अपनी खेती में बदलाव लाएं कि उन्हें जो अपने खेती से, जो गन्ने की खेती से एक अच्छा उत्पादन या नॉर्मली पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ या एक हज़ार क्विंटल तक प्राप्त हो सके। तो वीडियो चालू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जो किसान भाई हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं, कृपया हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। किसान भाइयों, अगर आप गन्ने की खेती का से उत्पादन एक हज़ार क्विंटल तक या उससे अधिक लेना चाहते हैं तो आपको अपनी जो गन्ने की विधि है, बिजाई की विधि, उसे बदलना पड़ेगा। किसान भाइयों, इसके लिए आपको रिंग पिट मेथड का यूज़ करना पड़ेगा किसान भाइयों, क्योंकि यह एकमात्र ऐसी विधि है जिसे कि जो हमारे किसान भाई हैं अपने गन्ने का उत्पादन है एक हज़ार या उससे प्लस उत्पादन ले सकते हैं किसान भाइयों। क्योंकि किसान भाइयों, रिंग पिट एकमात्र ऐसी विधि है जिसमें जो हमारे गन्ने का नॉर्मल वेट है वह तीन किलो या साढ़े तीन किलो से भी ऊपर देखने को मिलता है। क्योंकि किसान भाइयों, इसमें जो वायु का संचार है वह बड़े पैमाने पर बनता है, गन्ने को हवा पानी बहुत अच्छा लगता है और गन्ने की जो लेंथ है, गन्ने की लंबाई, वह भी काफ़ी अच्छी इस विधि में देखने को मिलती है किसान भाइयों। अब बात करेंगे इस विधि को आप किस प्रकार से अपने खेत में अपनाएं, इसमें कितने गड्ढों की संख्या कितनी रहनी चाहिए और जो गड्ढों में कितने टुकड़े आपको गन्ने के रखने हैं, इसके बारे में भी इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। किसान भाइयों, जैसा कि देख पा रहे होंगे, जो हमारे गड्ढे की जो जो हमें गहराई रखनी है वह एक फीट और गड्ढे की जो चौड़ाई है वह हमें ढाई फीट रखनी है, ढाई फीट या तीन फीट रखनी है। किसान भाइयों, आप जैसे देख पा रहे होंगे इस प्रकार से आपको गड्ढे की जो चौड़ाई है और आप गड्ढे चाहे गोल भी बना सकते हैं या चौकोर या टाइप में भी आप गड्ढे बना सकते हैं किसान भाइयों।
और किसान भाई बात करेंगे गड्ढे में गन्ने के टुकड़ों की संख्या कितनी रखनी है आपको। तो किसान भाइयों, जैसे कि देख पा रहे होंगे, आपको इस प्रकार से सेंटर से आप गन्ने के टुकड़े रखने चालू कर देने हैं और गन्ने के टुकड़ों की संख्या आपको नौ ही रखनी है किसान भाइयों। एक गड्ढे में आपको नौ ही टुकड़े रखने हैं किसान भाइयों। अगर आपके गड्ढे की चौड़ाई ढाई फीट या तीन फीट है और गहराई, तो आपको जो उसमें गड्ढों के टुकड़े की संख्या है वो नौ ही रखनी है किसान भाइयों। और उस पर जो आपको इस प्रकार से हल्की मिट्टी से उसको डाल देना है, जिस प्रकार से उस, उसके जो आप गन्ने के टुकड़े रख रहे हैं वो हल्के हल्के ढक जाएँ और इससे अधिक मात्रा में आपको मिट्टी बिल्कुल भी नहीं डालनी, क्योंकि किसान भाइयों इसके बाद आप जो पानी छोड़ेंगे उससे यह आप जो आपकी गन्ने के बेड़े हैं वह पूरी तरह से सेट हो जाएंगे किसान भाइयों। इस प्रकार से आपको हल्की हल्की मिट्टी ऊपर से दे देनी है, इससे अधिक आपको मिट्टी नहीं देनी है। और इसके अलावा अगर हमारे किसान भाई गोल गड्ढे अपने खेत में बनाना चाहते हैं तो वो गोल गड्ढे भी बना सकते हैं किसान भाइयों। और बात करेंगे गड्ढे की जो गड्ढे से गड्ढे की जो दूरी है किसान भाई वो कितनी रखनी है, तो किसान भाई गड्ढे से गड्ढे की दूरी है वो हमें साढ़े तीन या चार फीट रखनी है। और जो लाइन से लाइन की दूरी है, गड्ढे से एक गड्ढे के दूसरे गड्ढे की लाइन की दूरी है वह हमें पाँच फीट या साढ़े पाँच फीट ही रखनी है किसान भाइयों, इससे कम हमें इससे दूरी नहीं रखनी है किसान भाई। हमारे किसान भाइयों को एक और फ़ायदा रहता है, क्योंकि किसान भाइयों इस विधि में जो हमारे खेत में फंगस की जो आ, दिक्कतें आती हैं वह इस विधि में हमारे किसान भाइयों को बिल्कुल देखने की नहीं मिलती, क्योंकि सीधे तौर पर जो सूर्य की किरणें वह ज़मीन पर की सतह पर पड़ती हैं, जैसे कि जो गन्ने के खेत में जो फंगस की दिक्कतें आती हैं हमारे किसान भाई को वो इस विधि में बिल्कुल ही देखने को नहीं मिलती किसान भाइयों। और सबसे बड़ी बात है जो किसान भाइयों इस विधि से जो गन्नों की संख्या है वो काफ़ी अच्छी रहती है। अगर किसान भाइयों आपके एक टुकड़े से एक गन्ने के टुकड़े से पाँच गन्ने भी हमें नॉर्मली प्राप्त होते हैं, आप इससे भी अधिक प्राप्त होते हैं। आप नॉर्मली पाँच गन्ने रख लीजिए और आपने नौ गन्ने एक एक गड्ढे में लगाए हैं, नौ टुकड़े लगाए हैं, तो नौ पचे पैंतालीस, पैंतालीस आपको गन्ने एक गड्ढे से प्राप्त होते हैं किसान भाइयों। आप नॉर्मली उसमें चालीस गन्नों की संख्या ही रख लें तो चालीस, अगर एक गन्ना आपका दो किलो का भी हो रहा है, क्योंकि इस विधि में दो किलो से भी ज़्यादा का गन्ना देखने को मिलता है, आप नॉर्मली दो किलो रख लें तो चालीस दूना अस्सी, आपको अस्सी से सौ किलो तक का वजन एक गड्ढे से प्राप्त होता है किसान भाइयों, जो कि काफ़ी अच्छा उत्पादन माना जाता है किसान भाइयों। अगर आपके एक खेत में गड्ढों की संख्या आप नॉर्मली ये दो हज़ार गड्ढे आपके खेत में होते हैं, तो अगर आपके एक गड्ढे से अस्सी किलो वजन तैयार हो रहा है तो किसान भाइयों आप नॉर्मली तौर पर देख सकते हैं कि आपको बारह सौ से तेरह सौ कुंटल आराम से, से आप एक एकड़ से उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। और नॉर्मली आप उत्पादन की बात करें तो आप आठ सौ से हज़ार कुंटल आप पर एकड़ से इससे उत्पादन ले आ सकते हैं किसान भाइयों। भाइयों बात करेंगे इसमें गन्ने की क्वालिटी की, तो काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी इसमें गन्नों में ही रहती है, क्योंकि इसमें जो हवा का संचार काफ़ी अच्छा बना रहता है तो गन्ने की मोटाई शानदार देखने को मिलती है और गन्ने में लेंथ भी काफ़ी अच्छी आ जाती है किसान भाइयों, और टिलर्स भी काफ़ी अच्छे गन्ने में रहते हैं। और सबसे बड़ी बात है किसान भाई इसमें जो बंधाई की क्रिया है वो बहुत ही अच्छी शानदार रहती है और किसी प्रकार का इसमें लॉजिंग की प्रॉब्लम नहीं रहती, क्योंकि किसान भाई और रिंग पिट विधि में गन्ने का समूह बन जाता है, जिससे कि उसकी बंधाई में काफ़ी आसानी रहती है। आप एक या दो बंधाई में भी गन्ने की जो लाइफ है वो पार कर सकते हैं किसान भाइयों। और उत्पादन तो किसान भाई इस गन्ने में काफ़ी अच्छा आता है, क्योंकि किसान भाई इसमें एक तो बीज की बचत रहती है, ऊपर से हमारे किसान भाई को इसमें फर्टिलाइज़र जो दे खाद पानी दिया जाता है वो भी काफ़ी कम मात्रा में डालना पड़ता है किसान भाइयों। और रिंग पिट विधि में किसान भाई हमारे जो सह फसली के तौर पर सह फसली भी ले सकते हैं। इसके बीच में आप मिनी ट्रैक्टर से इसकी जुताई भी कर सकते हैं किसान भाइयों को। इसके सह फसली से हमारे किसान भाइयों को इसके अतिरिक्त लाभ भी रहता है किसान भाइयों। और उत्पादन तो किसान भाई इस विधि से काफ़ी अधिक देखने को मिलता है किसान भाई। इस प्रकार का उत्पादन और इतना अधिक उत्पादन आप किसी और विधि से और गन्ना बुआई विधि से नहीं ले सकते किसान भाइयों।
काफ़ी अच्छा विधि यह हमारे किसान भाइयों के लिए है। आप आठ सौ से नौ सौ या हज़ार कुंटल तक इस विधि से उत्पादन ले सकते हैं किसान भाइयों, और काफ़ी अच्छा उत्पादन भी माना जाता है किसान भाइयों यह। किसान भाइयों, उम्मीद है वीडियो में बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अगर वीडियो में बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि खेती से जुड़ी नई नई जानकारियाँ आप तक हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले पहुँचती रहती हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।